सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना सुंदर हेल्दी प्लांट है यहाँ पे कितना ज़्यादा ग्रीनिश है कलरफुल है जो जिस टाइप का प्लांट है बहुत अच्छे से ग्रो हुआ। सो, हे दोस्तों welcome back to my channel garden and nature's lover. मैं आई होप आप सभी अच्छे होंगे। सो, आज हम बात करेंगे एक ऐसे Bio-Product के बारे में जो कि जीवरस बोला जाता है इस प्रोडक्ट को और ये एक Humic Acid होता है जो कि आपके प्लांट के लिए आपके गार्डनिंग के लिए बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। मैं प्रोडक्ट का आपका प्रमोशन नहीं कर रही हूँ, इसको मैं यूज़ की हूँ अपने प्लांट्स पे, सॉइल में, तो उसका जो रिज़ल्ट है उसी के बारे में आज बात करेंगे कि किस तरीके से काम करता है। तो देखिए ये ना हंड्रेड एम एल का आता है, हंड्रेड रुपीज़ लिखा रहता है पैकेट में, बट ये आपका मार्केट में आप देखने जाए ख़रीदने जाए तो आपको अस्सी रुपये तक मिल जाता है। अगर कोई आपको बोले कि हंड्रेड लिखा है तो हंड्रेड ही है, नहीं, आपको ये अस्सी रुपये में मार्केट में मिल जाएगा। कहीं कहीं पे आपको सेवेंटी फाइव में भी मिल जाता है, कभी कभी एटी फाइव में भी मिल जाता है, अकॉर्डिंग टू मार्केट प्राइस के ऊपर डिपेंड करता है कि किस तरीके का मार्केट है वहाँ का, है ना। तो इसका पूरा डिटेल आपका इस तरीके से पैकेट के साइड में दिया रहता है। सो बात करते हैं ये जो JIVRAS Bio-Product है, है ना, ये Humic Acid है जो कि आपके सॉइल के लिए बहुत ही बेनिफिट होता है, सॉइल के ग्रोथ के लिए या फिर सॉइल को मतलब टोटली बात करें तो ये पूरा का पूरा जो प्रोडक्ट है ये आपका सॉइल बेस्ड है, ठीक है। सॉइल में यूज़ करना पड़ता है, इसका स्प्रे कर सकते हैं आप सॉइल में। सो ये जो Bio-Product है, आजकल ऐसे में भी लोग बायो जो होता है ऑर्गेनिक चीज़ें ही यूज़ कर रहे हैं, ऑर्गेनिक चीज़ें ही बेस्ट होता है। तो हम कभी-कभी होता है ना कि घर में हम बना नहीं पाते हैं, तो ये मार्केट में अवेलेबल है आपको, ये टोटली Bio-Product है। और ये Humic Acid क्या करता है, सो ये जो Humic Acid है, एक्चुअली में इसका JIVRAS मार्केट नेम है, Humic Acid बहुत नामों से मार्केट में मिलती है। तो जब अब हम इसको यूज़ करते हैं तो सॉइल में इसका क्या इफेक्ट पड़ता है, है ना। तो जब भी हम इसको यूज़ करते हैं ना, तो जैसे सॉइल क्या होती है ना, बहुत ज़्यादा भुरभुरी हो जाती है इस तरीके से। देखिए सॉइल इस तरीके से भुरभुरी होती है तो प्लांट के ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि जब भी हम प्लांट लगाते हैं सॉइल अगर टाइट हो जाता है, बहुत ही डिस्टर्बेंस आती है प्लांट को जीने में, उनको ग्रोथ करने में बहुत दिक्कतें आ जाती है। सो देखिए ये जो प्लांट है, ये जो मैं लगाई हूँ एडेनियम का, है ना, तो इसमें क्या है मैंने यूज़ नहीं किया है और आप देख सकते हैं इसका जो सॉइल है किस तरीके से हार्ड है ना। सो इतना हार्ड सॉइल, ये देखिए कितना कड़क है। तो इतना हार्ड सॉइल क्या है ना, प्लांट के ग्रोथ के लिए, इसके रूट के ग्रोथ के लिए बहुत ही ख़राब है। ये देखिए इसमें भी क्या होता है ना, ये पानी होल्डिंग नहीं कर पाती, पानी आप डालते हैं नीचे होल्ड रहता है, सीधा रिसर के चले जाता है या फिर इस तरीके से क्रैक हो जाता है, रूट का डेवलपमेंट नहीं होता है। और अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो इस तरीके से देखिए कितना बढ़िया रूट का डेवलपमेंट हुआ है। जितना अच्छा रूट का ग्रोथ होगा आपका प्लांट भी उतना ज़्यादा हेल्दी होगा।
रूट अगर हेल्दी नहीं होगा प्लांट कभी हेल्दी नहीं होगा। सो अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट के बारे में। ये मेरा आप प्लांट देख सकते हैं कितना सुंदर हरा है, घना है। सो किस तरीके से होता है। सो जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है हमारे पौधे में, फूड मटेरियल बनाने की जो क्रिया होती है वो होती है प्रकाश संश्लेषण, ठीक है। सो ये जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है बहुत अच्छे से ग्रो करती है, बहुत अच्छे तरीके से प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कंप्लीट होती है अगर आप इसका यूज़ करते हैं। और पौधे में बहुत ज़्यादा हरापन आता है और हरापन जितना आएगा आपके पौधे में वो पौधा आपका बहुत ही जल्दी ग्रो होगा। जिससे क्या है, फोटोसिंथेसिस की क्रिया बहुत ही ज़रूरी होता है प्लांट में ग्रो होने के लिए। इससे क्या होता है ना, आपके पौधे में ये देख सकते हैं बहुत सारे ब्रांचेस आते हैं। जितना ज़्यादा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, फोटोसिंथेसिस की क्रिया कंप्लीट होगी, उतनी ज़्यादा आपके प्लांट में ब्रांचेस आएगी, हरापन आएगा, पौधा ग्रो करेगा। चाहे फ्लावर प्लांट हो, ऑर्नामेंटल हो या फ्रूट प्लांट हो। फ्रूट प्लांट है तो आपका बहुत ज़्यादा ब्रांचेस आएगी, फ्रूटिंग होगी, फ्लावरिंग होगी, प्लांट आपका बहुत अच्छे से ग्रो होगा, जल्दी बड़ा, बड़ा होगा। अब बात करते हैं कि इसका यूज़ आप कैसे करें, ये जो Humic Acid है इसका यूज़ कैसे करें। सिंपल सा कॉन्सेप्ट में मैं समझा रही हूँ। एक लीटर पानी में एक एम एल को घोल के आप दे सकते हैं। सो आपका प्लांट का पॉट साइज़ कैसा है, इस तरीके से दीजिएगा कि जिससे आपका वेस्ट ना हो। अगर एक छोटा प्लांटर है या छोटा पौधा है आपका और उसमें सॉइल कम है तो आप उसमें हाफ मग्गा डाल सकते हैं, या फिर आपका बड़ा पॉट है तो उसमें आप एक मग्गा पानी डालिए। इतना डालिए कि पानी रीस के वेस्ट ना हो जाए, थोड़ा कम डालिए। पहले आप पौधे में अच्छे से पानी दे लीजिएगा, फिर क्या थोड़ी-थोड़ी मात्रा में हाफ हाफ मग्गा करके आप प्लांट में दे सकते हैं, पॉट में दे सकते हैं। दूसरी चीज़ कि अगर आप प्लांट में नहीं दे रहे हैं, मतलब डायरेक्ट सॉइल में पानी में मिक्स करके नहीं दे रहे हैं, तो आप उसको घोल के एक लीटर के पानी के हिसाब से एक एम एल मिक्स करके, ज़्यादा मत दीजिएगा क्योंकि ये एसिड फॉर्म में होता है, पौधे को जला देगी। तो उस हिसाब से अगर सॉइल में नहीं डाल रहे, प्लांट में आपको डालना है, प्लांट में स्प्रे करना है, एक लीटर पानी में आप उसको एक एम एल ही मिक्स करके अच्छे से स्प्रे के थ्रू स्प्रे कीजिए, जिससे क्या होता है आपका प्लांट बहुत जल्दी, जो प्लांट के लीव्स होते हैं ना उसके स्पोर होते हैं जो, वो आपका बहुत जल्दी आपका ओपन होगा। ओपन होके जो कि रेस्पिरेशन होती है, प्रकाश संश्लेषण होती है, ये बहुत अच्छे से ये एक्टिव हो जाते हैं। दूसरा चीज़, अगर आप इसमें सीड ट्रीटमेंट भी कर सकते हैं, बहुत लोग सीड ट्रीटमेंट भी कर सकते हैं। तो उस हिसाब से जैसे एक लीटर पानी है तो उसमें डेढ़ एम एल मिक्स कीजिए एंड then mix करके अच्छे से उसमें छिड़काव करके कुछ टाइम तक सेमी शेड में रख के सीड को सुखा लीजिए, फिर देन आप उसको ग्रो कर सकते हैं। अगर कोई बड़ा फार्मर है तो आप वो भी उस तरीके से इरिगेशन के, जब इरिगेशन करते हैं ना तो उस हिसाब से आपको स्प्रे कर देते हैं, पूरे फील्ड में इरिगेशन के थ्रू भी देते हैं, या फिर आप छोटा Terrace garden करते हैं तो भी आप इसका यूज़ करते हैं। सो हे दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। एक लाइक करने में कुछ नहीं जाता, लोग सब देखते हैं वीडियो को बट लाइक नहीं करते। और चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, बाय बाय।